नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में paytm hdfc credit card का ऑनलाइन अप्लाइंग प्रोसेस जानेंगे और इस credit card का डिटेल करेंगे। पेटीएम का एचडीएफसी के साथ मिलकर पांच credit card मार्केट में लॉन्च है, जैसे paytm HDFC, paytm HDFC mobile, paytm HDFC select. हम लोग इन सभी credit card का फटाफट डिटेल कर देंगे, जैसे feature and benefits, fee and charges and eligibility. इसके साथ साथ अपना ओपिनियन भी देंगे कि कौन सा credit card आपके लिए बेस्ट रहेगा और इन पांचों credit card में से कौन सा credit card आपको लेना चाहिए। तो चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पूरी जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। तो पेटीएम के hdfc credit card में से पहला credit card है paytm HDFC bank credit card. हालांकि पेटीएम अभी तक जो credit card लॉन्च करता आया है वो सारा लगभग फ्लॉप ही रहा है, क्योंकि पेटीएम सिर्फ अपना ट्रांजेक्शन देखता है। अगर कस्टमर इस credit card के जरिए पेटीएम ऐप पर कहीं खर्च करता है तो उन्हें ज्यादा लाभ मिलेगा, अगर नहीं करता है तो उन्हें ज्यादा कैशबैक या ज्यादा लाभ नहीं मिलेगा। लेकिन आइए इन सभी credit card का क्या फीचर्स है, क्या ये लॉन्ग टाइम सर्वाइव कर पाएगा नहीं कर पाएगा, आइए हम लोग जानते हैं। तो पेटीएम का जो एचडीएफसी के साथ पहला credit card है वो है paytm HDFC bank credit card. इसका फीचर्स क्या कहता है कि अगर कस्टमर इस credit card के जरिए पेटीएम ऐप, पेटीएम मॉल ऐप, पेटीएम मूवी और पेटीएम मिनी, अगर इन तीनों कैटेगरीज में कहीं खर्च करता है तो उन्हें थ्री परसेंट का कैशबैक मिलेगा। इसके अलावा अदर कहीं भी स्पेंड करता है पेटीएम ऐप पर ही, अगर इस credit card के जरिए कोई कस्टमर पेटीएम ऐप पर इन तीनों कैटेगरीज को छोड़ के, यानी मॉल, मूवीज और मिनी को छोड़ करके अदर कैटेगरीज में खर्च करता है पेटीएम पर, तो उन्हें टू परसेंट का कैशबैक मिलेगा। और अगर पेटीएम से हटकर कहीं भी खर्च किया जाए, कोई रिटेल परचेज में खर्च किया जाए, तो उन्हें वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। लेकिन इसके लिए भी एक टर्म्स एंड कंडीशन है कि वॉलेट लोड, फ्यूल स्पेंड और ईएमआई के ट्रांजैक्शन पर यह कैशबैक एप्लीकेबल नहीं होता है। ये इस कार्ड के कुछ हाईलाइटेड फीचर्स थे जो हमने आपको बता दिया। इसके बाद कुछ और फीचर्स हैं जो लगभग पांचों credit card में सेम ही देखने को मिल जाएगा। कुछ credit card का हो सकता है जो कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लॉन्च ज्यादा आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ एडिशनल फीचर्स में है कि एड ऑन कार्ड आप चार मेंबर्स को एड ऑन कार्ड के जरिए आप अपने इस credit card को दिलवा सकते हैं। एड ऑन कार्ड का मतलब अगर आपके कोई मेंबर को credit card चाहिए पेटीएम, लेकिन पेटीएम उन्हें रिजेक्ट कर रहा है, तो आप उन्हें credit card अपने लिमिट से दिलवा सकते हो। इसके अलावा जीरो लॉस कार्ड लायबिलिटी, अगर आपका कार्ड कहीं खो जाता है या आपके कार्ड से कोई फ्रॉड ट्रांजेक्शन हो जाता है तो चौबीस घंटे के अंदर अंदर कॉल सेंटर में रिपोर्ट कर देने पर आपके कार्ड के कोई क्षति आपके पैसों की नहीं होगी। फिर इसके अलावा फ्यूल सरचार्ज वेवियर वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज मिल जाएगा, welcome benefit मिल जाएगा। पेटीएम फर्स्ट मेंबर पर जैसे ही आप इस credit card को ज्वाइन करोगे तो पेटीएम फर्स्ट मेंबरशिप आपको मिल जाएगा, जो एक welcome benefit के रूप में मिलता है। वहीं इस credit card से कुछ एक्स्ट्रा कैशबैक अर्न करना चाहो उन कैटेगरीज के अलावा तब भी आप कैशबैक अर्न कर सकते हो। वो कैसे कि पेटीएम माइलस्टोन बेनिफिट भी देता है। अगर कस्टमर कुछ एक्स्ट्रा कैशबैक अर्न करना चाहे तो वो साल में बारह सौ तक एक्स्ट्रा कैशबैक अर्न कर सकता है, जो कि एक परसेंट का कैशबैक मिलेगा।
अगर कस्टमर इस credit card से दस हजार या उससे ज्यादा रुपए खर्च कर देता है हर महीने तो उन्हें वन परसेंट का कैशबैक मिलता है, जो एक कैपिंग है, मतलब कि सौ रुपए तक आप हर महीने इससे लाभ उठा सकते हो और एक साल में लगभग बारह सौ का बचत आपको यहाँ मिल जाएगा या फिर कैशबैक मिल जाएगा। और कॉन्टेक्टलेस पेमेंट साथ में बीस परसेंट का डाइनिंग बेनिफिट आपको मिल जाएगा। जो भी पेटीएम के पार्टनर रेस्टोरेंट है उनमें अगर आप खर्च करते हो तो ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। ये तो कुछ फीचर्स थे paytm HDFC bank credit card के, लेकिन आइए हम लोग फी एंड चार्जेस को जानते हैं। तो यहाँ साफ-साफ लिखा हुआ है कि यहाँ मेंबरशिप फी आपका लग जाना है, वो भी मंथली के बेसिस पर लगेगा। फोर्टी नाइन रुपए प्लस जीएसटी मंथली आपको मेंबरशिप फी आपको देना होगा, जो हम एनुअल फी के नाम से भी जानते हैं, जो लगभग लगभग सात सौ रुपए होता है। अगर आप इस फोर्टी नाइन को ट्वेल्व से मल्टीपल करो प्लस जीएसटी करो तो लगभग सात सौ रुपए यानी छह सौ बानवे तिरानवे रुपए के लगभग होता है, तो सात सौ रुपए हुए। लेकिन इस फी को आप वेव ऑफ करवा सकते हो, वो कैसे कि फाइव थाउजेंड रुपीज पर मंथ आपको खर्च करने होंगे, तब इस मंथली मेंबरशिप फी को वेव ऑफ कर दिया जाएगा। लेकिन गाइज ये credit card हमें महंगा credit card लगा इसके फीचर्स के मुकाबले, क्योंकि पेटीएम जो अपने ऐप पर सिर्फ ट्रांजैक्शन करवा रहा है, लेकिन यही कुछ अदर कैटेगरीज पर ट्रांजैक्शन का बेनिफिट अगर कस्टमर्स को देता तो ये credit card भी मार्केट में अच्छा चलता। लेकिन आपका क्या राय है इस credit card को लेकर, वो हमें कमेंट में जरूर बताएं। आइए हम लोग सेकेंड credit card को चलते हैं, जो है paytm HDFC bank mobile credit card, जो कि ये credit card सिर्फ एक मोबाइल credit card है, यानी वर्चुअल credit card ही आपको मिल पाएगा, फिजिकल credit card आपको नहीं मिलेगा। इसके नाम से भी आपको साफ-साफ पता चल रहा है। आइए इसके कुछ हाईलाइटेड फीचर्स को जानते हैं। इसके एडिशनल फीचर्स और बाकी सारे फीचर्स को अभी आपको फटाफट बता देंगे, लेकिन इसके हाईलाइटेड फीचर्स क्या कहता है, वो कैशबैक बेनिफिट के रूप में है, मतलब कि टू परसेंट कैशबैक तो आपको मिल जाएगा, वो भी पेटीएम मॉल, पेटीएम मूवीज और पेटीएम मिनी ऐप पे, जो कि उस credit card यानी पहले वाले paytm HDFC credit card जो सिंपल credit card है उससे भी कम मिल रहा है यहाँ। वो पेटीएम मॉल, पेटीएम मूवीज और पेटीएम मिनी ऐप पे तीनों कैटेगरीज पे जब खर्च करेंगे तो टू परसेंट का कैशबैक ही आपको मात्र मिल पाएगा। इसके अलावा पेटीएम के अदर स्पेंड पर वन परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा, यानी उस credit card से फर्स्ट वाले credit card से भी कम है। इसका मतलब इसके जो फी एंड चार्जेज हैं हो सके कुछ कम होंगे, उसके भी हम लोग कुछ देर में जानेंगे। और अदर सभी स्पेंड यानी पेटीएम को हटा करके जब कहीं भी खर्च करोगे तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा। और फिर टर्म्स एंड कंडीशन है कि वॉलेट लोड, फ्यूल स्पेंड और ईएमआई स्पेंड पर यह कैशबैक एप्लीकेबल नहीं हो पाएगा। अब आइए इसके एडिशनल फीचर्स को भी हम लोग देखते हैं कि इसका एडिशनल फीचर्स क्या उस credit card से ज्यादा है या कम है। तो सबसे पहले कि यहाँ उस credit card से एडिशनल फीचर्स कम है, जो कि उस credit card में आपको मिल रहा था एड ऑन कार्ड, मतलब कि अपने चार फैमिली मेंबर्स को ये credit card दिलवा सकते थे। अगर पेटीएम उन्हें सेलेक्ट नहीं करता है, अगर उन्हें रिजेक्ट कर देता है तो आप अपने लिमिट के स्तर से उन्हें credit card दिलवा सकते थे। लेकिन पेटीएम मोबाइल credit card में ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, यहाँ सिर्फ जीरो लॉस कार्ड लायबिलिटी मिलता है कि अगर किसी कस्टमर का कार्ड कहीं खो जाता है या फ्रॉड ट्रांजैक्शन हो जाता है तो उन्हें 24 घंटे के अंदर अंदर कॉल सेंटर में कॉल करने पर उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, सारा प्रॉब्लम एचडीएफसी बैंक खुद हैंडल करेगा। फिर माइलस्टोन बेनिफिट मिल जाता है, अगर कस्टमर इस credit card से लगातार तीन मंथ में दस हजार रुपए खर्च कर देता है तो उन्हें अपग्रेड के तौर पर paytm HDFC bank credit card मिल जाएगा। जो फर्स्ट credit card हमने देखा था ये उससे छोटा credit card है, यानी उससे कम फीचर्स वाला credit card है।
इससे ज्यादा फीचर्स वाला credit card अगर आप लगातार तीन मंथ इस credit card में दस हजार रुपए खर्च कर देते हो तो paytm HDFC bank credit card आपको मिल जाएगा। फिर कुछ और एक्स्ट्रा डाइनिंग बेनिफिट है जो बीस परसेंट का डिस्काउंट पेटीएम के पार्टनर रेस्टोरेंट के साथ आपको मिल जाएगा। अब आइए इसके फी एंड चार्जेस को हम लोग देखते हैं कि इसका फी एंड चार्जेस क्या कहता है। यहाँ भी मंथली बेसिस पर ही मेंबरशिप फी लिया जाएगा। अगर कस्टमर को यह credit card लेना हो तो उन्हें ट्वेंटी नाइन रुपए प्लस जीएसटी हर महीने देना पड़ेगा, जो कि एक महंगा credit card हमें लग रहा है, क्योंकि फीचर्स के मुकाबले यहाँ चार सौ दस रुपए, चार सौ बारह रुपए अगर कोई हर साल देता है, जो फीचर्स ना के बराबर हो, उस फीचर्स के लिए चार सौ दस रुपए, चार सौ बारह रुपए credit card के लिए देता है, तो आप समझ सकते हो कि ये महंगा credit card आपको पड़ने वाला है। अगर मंथली फी को वेव ऑफ करवाना चाहो तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपये आपको खर्च करना होगा, जो ई एम आई ट्रांजेक्शन में नहीं होना चाहिए, तब आपका मंथली फी वेव ऑफ कर दिया जाएगा। तो ये credit card इसके कुछ फीचर्स थे, इसके फी एंड चार्जेस थे। अगर आपको ये credit card बेनिफिशियल लगे या नहीं लगे तो आप हमें कमेंट में बताओ कि ये credit card आपके लिए कैसा साबित हो रहा है। आइए हम लोग थर्ड credit card में चलते हैं। फिर धीरे धीरे हम लोग जब पांचों credit card का फीचर्स और फी एंड चार्जेस देख लेंगे तो लास्टली हम आपको अपना ओपिनियन देंगे कि कौन सा credit card आपको लेना चाहिए या कोई credit card आपको नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो के एंड तक बने रहे। अब हम लोग चलते हैं थर्ड credit card को, Paytm HDFC bank business credit card. इस कार्ड का लुक आप देख सकते हैं, येलो कलर का ये credit card आपको कुछ इस तरह का credit card, physical credit card देखने को मिल जाएगा। अब इसके फीचर्स को हम लोग जानते हैं, तो इसका हाईलाइटेड फीचर्स कुछ ये कह रहा है कि थ्री परसेंट का कैशबैक आपको पेटीएम मॉल के परचेज पर मिलेगा। यानी जब पेटीएम मॉल पर आप खर्च करोगे, यहाँ और अदर पेटीएम मूवीज या मिनी पे नहीं मिल रहा है, सिर्फ पेटीएम मॉल पे थ्री परसेंट कैशबैक आपको मिलेगा। फिर इसके अलावा अगर आप पेटीएम ऐप से बिल पेमेंट करते हैं तो वहां भी आपको थ्री परसेंट का कैशबैक मिलेगा। या मतलब यहाँ अदर दो कैटेगरीज को हटा करके एक कैटेगरीज यहाँ सिर्फ जोड़ दिया गया है कि अगर मंथली बिल पेमेंट इस credit card से, इस ऐप से करते हैं, यानी पेटीएम ऐप से करते हैं, तो थ्री परसेंट का कैशबैक आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अदर सभी स्पेंड पर वन परसेंट का कैशबैक मिलने वाला है। तो कस्टमर ध्यान से इन सभी credit card के फीचर्स को देखें, हो सके आपको गुमराह करने का साजिश होने वाला है, क्योंकि पेटीएम के अदर credit card में कुछ कैटेगरीज को जोड़ दिया गया है, इस credit card में कुछ कैटेगरीज को हटा दिया गया है और ये कहेंगे कि हमने अलग credit card लॉन्च कर दिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप ध्यान से इस credit card को देखें। फिर आपको यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ वॉलेट लोड, फ्यूल स्पेंड और ईएमआई के खर्चों पर ये कैशबैक एप्लीकेबल नहीं होने वाला। हालांकि ये कैशबैक है ही कितना, सिर्फ और सिर्फ पेटीएम ऐप पर यूज करने पर थ्री परसेंट, थ्री परसेंट और अदर जगह स्पेंड करने पर वन परसेंट। इतना तो एंट्री लेवल के credit card में आसानी से मिल जाता है और इससे ज्यादा ही कहीं ना कहीं मिलता है। आइए इसके कुछ एडिशनल फीचर्स और बाकी सारे फीचर्स को थोड़ा सा हाईलाइटेड कर देते हैं, जैसे cash withdrawal benefit. Cash withdrawal benefit नहीं होने वाला, कैश विड्रॉल बेनिफिट जल्दी कहीं मिलता नहीं है, हाई चार्जेस इंपोज होते हैं कैश विड्रॉल बेनिफिट में। Utility bill payment, zero loss card liability, मतलब आपका कार्ड कहीं खो जाता है तो 24 आवर के अंदर अंदर कॉल सेंटर यानी कस्टमर केयर को कॉल करके बता देने पर आपके कार्ड की कोई क्षति नहीं होगी, वो सारी क्षति को एचडीएफसी बैंक या पेटीएम बैंक खुद समझेगा। फिर है फ्यूल सरचार्ज वेवर, वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ कर दिया जाएगा, लेकिन मिनिमम ट्रांजेक्शन आपका 400 का होना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा आप हर मंथ में यानी हर स्टेटमेंट में ढाई सौ तक का बचत कर सकते हैं। इसके साथ welcome benefit आपको देखने को मिल जाएगा। जब कस्टमर इस credit card को ज्वाइन करेगा तो उन्हें पेटीएम फर्स्ट मेंबरशिप मिलेगा। लेकिन अगर कस्टमर हंड्रेड रुपीज या उससे ज्यादा ट्रांजेक्शन करते हैं फर्स्ट बार में, तभी उन्हें पेटीएम फर्स्ट मेंबरशिप देखने को मिलेगा। उसके बाद activation benefit, milestone benefit, contactless payment, dining benefit, 20% का डाइनिंग बेनिफिट आपको मिल जाएगा पेटीएम के पार्टनर रेस्टोरेंट के साथ जब खर्च करोगे। अब हम लोग चलते हैं फी एंड चार्जेस को लेकर। हमने फीचर्स तो बता दिए, आप खुद समझ सकते हो। अभी तक मैंने तीन credit card का फीचर्स आपको बता दिया है, आप तीनों में कंपेयर करके समझ सकते हो। ऐसे लास्ट में मैं आपको बता दूंगा। लेकिन अब हम लोग चलते हैं फी एंड चार्जेस के ऊपर कि फी एंड चार्जेस का क्या कहता है कि यहाँ मेंबरशिप फी यानी ज्वाइनिंग फी और एनुअल फी आपसे लिया जाएगा, वो होगा 500 प्लस जीएसटी ईयरली के बेसिस पर। लेकिन अगर आप ईयरली फी को आप माफ करवाना चाहोगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपए खर्च करने होंगे, और अगर फर्स्ट ईयर के फी को आप माफ करवाना चाहोगे यानी वेव ऑफ करवाना चाहोगे तो आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज खर्च करने होंगे। वो दोनों खर्च नॉन ईएमआई स्पेंड होना चाहिए। अगर आप नब्बे दिनों के अंदर अंदर तीस हजार रुपए खर्च कर देते हो तो आपका फर्स्ट ईयर का फी वेव ऑफ कर दिया जाएगा। और अगर आप रिन्यूअल फी को माफ करवाना चाहते हो बारह मंथ के अंदर अंदर आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपए खर्च करने होंगे, तब आपका रिन्यूअल फी जो नेक्स्ट ईयर से लगता है वो माफ कर दिया जाएगा, वेव ऑफ कर दिया जाएगा। बाकी सारे फी एंड चार्जेस को हमने कमेंट बॉक्स के टॉप कमेंट पर नोट कर दिया है, अगर आप चाहे तो वहां से पढ़ सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं इसके नेक्स्ट credit card पे, Paytm select credit card. ये पेटीएम एचडीएफसी का चौथा credit card है, paytm HDFC bank select credit card. इसका फीचर्स और हाईलाइटेड फीचर्स क्या कहता है आइए हम लोग जानते हैं। तो इसका भी फीचर्स कैशबैक बेनिफिट के रूप में हम लोगों को मिलेगा, फाइव परसेंट कैशबैक मिलेगा। वो कैसे? अगर आप पेटीएम मॉल, पेटीएम मूवीज और पेटीएम मिनी ऐप, इन तीनों ऐप पर खर्च करते हो तो फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा। इसका फीचर्स ज्यादा लग रहा है, लगता है इसका फी एंड चार्जेस भी ज्यादा है, वो एक दो मिनट में हम लोग जानेंगे। लेकिन वहीं पेटीएम के अदर स्पेंड पर जब आप खर्च करते हो, पेटीएम के कुछ कहीं ट्रांजेक्शन करते हो, अदर कहीं खर्च करते हो, तो टू परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा और वन परसेंट का कैशबैक अदर रिटेल परचेज यानी पेटीएम से हटके कहीं भी आप खर्च करते हैं तो वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। फिर टर्म्स एंड कंडीशन है कि wallet load, fuel spend, EMI spend पर यह कैशबैक एप्लीकेबल नहीं होगा। वो फाइव परसेंट, टू परसेंट और वन परसेंट का जो कैशबैक है वो एप्लीकेबल इन सभी ट्रांजेक्शन्स पे नहीं होंगे। अब हम लोग एडिशनल फीचर्स को देखते हैं कि यहाँ अपने four complimentary add on card आप करवा सकते हो। अगर मतलब आपका फैमिली मेंबर जिनका उम्र एटीन ईयर से ऊपर है उन्हें ये credit card अगर चाहिए और पेटीएम ये credit card उन्हें नहीं दे पा रहा है तो आप अपने बिहाफ पर उन चार लोगों को credit card दिलवा सकते हो जो आपके फैमिली मेंबर हैं। इसके बाद जीरो लॉस कार्ड लायबिलिटी, अगर आपका कार्ड कहीं खो जाता है, आपके कार्ड से कोई फ्रॉड ट्रांजेक्शन हो जाता है तो चौबीस घंटे के अंदर अंदर कॉल सेंटर में कॉल करके बता देने पर आपके कार्ड की कोई क्षति आपकी नहीं होगी। फिर लॉन्च एक्सेस, यहाँ ये credit card का फीचर्स कुछ ज्यादा हमें लग रहा है, इसका मतलब जरूर है कि इस credit card का फी एंड चार्जेस भी ज्यादा ही होगा, क्योंकि यहाँ eight complimentary domestic airport lounge आपको देखने को मिल जाएगा। साथ में milestone benefit, renewal offer, contactless payment, dining benefit, ऐसा जितना भी फीचर्स है ये लगभग लगभग सभी credit card में नॉर्मल फीचर्स जो सेम है। लेकिन आइए हम लोग इस credit card के अब फी एंड चार्जेस को जानते हैं कि इसका फी एंड चार्जेस कितना है। इसके फीचर्स तो जाओ माय गॉड, इसका fee and charges one thousand plus GST है।
जो नॉर्मल credit card से कहीं ज्यादा है। इसके फीचर्स भी उतना नहीं है जो कस्टमर इस credit card के फीचर्स को देखकर 1000 प्लस जीएसटी का फी दे दे। 1000 प्लस जीएसटी का एनुअल और रिन्यूअल फी आपको देना होगा। पर यहाँ कस्टमर को दो ऑप्शन मिल जाता है। अपने फर्स्ट ईयर के फी को आप वेव ऑफ करवाना चाहो तो आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपये पहले 90 डेज में खर्च करने होंगे, और अगर आप रिन्यूअल फी को वेव ऑफ करवाना चाहो तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज आपको 12 मंथ के अंदर अंदर खर्च करने होंगे। तो नेक्स्ट ईयर से जो रिन्यूअल फी लिया जाता है वो वेव ऑफ कर दिया जाएगा। और पहले 90 डेज के अंदर अंदर जब फिफ्टी थाउजेंड रुपीज खर्च करोगे तो फर्स्ट ईयर का जो फी होगा, यानी जो हम लोग ज्वाइनिंग फी जिसे हम कहते हैं, वो फी आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा अगर आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज खर्च कर देते हो पहले 90 डेज में तब। बाकी सारे हाईलाइटेड फी एंड चार्जेस को हमने कमेंट बॉक्स के टॉप कमेंट पर नोट कर दिया है, आप वहां से पढ़ सकते हैं। लेकिन आप हमें जरूर बताइए कि कौन सा credit card इन चारों credit card जो हमने अभी तक आपको बताया जिसका फीचर्स, कौन सा credit card आपको बेनिफिशियल लगा। जिस credit card का थोड़ा सा भी फीचर ज्यादा है उसका फी एंड चार्जेस को जरूर जरूर बढ़ा दिया गया है, इसलिए आप हमें जरूर बताइए कि कौन सा credit card आपको बेस्ट लगा। हम कुछ देर में आपको बताएंगे। अब हम चलते हैं fifth credit card Paytm HDFC bank select business credit card, जो इसका फिफ्थ credit card माना जाता है। आइए इसका फीचर्स क्या कहता है वो हम लोग जानते हैं। फाइव परसेंट का कैशबैक आपको मिल जाएगा पेटीएम मॉल पे, मतलब सिर्फ पेटीएम मॉल पे फाइव परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा। उन दोनों कैटेगरीज को हटा दिया गया है, पेटीएम मूवीज और पेटीएम मिनी को हटा दिया गया है। सिर्फ पेटीएम मॉल पे जब आप खर्च करोगे तो फाइव परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा। फिर थ्री परसेंट का कैशबैक ट्रैवलिंग पे या मंथली बिल पेमेंट पे अगर पेटीएम ऐप के जरिए यानी इस credit card के जरिए पेटीएम ऐप पर जब आप खर्च करते हैं तो थ्री परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा। वो भी एक सेलेक्टेड कैटेगरीज है जो ट्रैवल और मंथली बिल पेमेंट, अदर कहीं भी नहीं है। लेकिन अदर पेटीएम ऐप से हट के जब अदर कहीं भी आप खर्च करते हैं तो सिर्फ वन परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा, जो कि ये फीचर्स जो है वो पांचों credit card में सेम हमको देखने को मिला। इसके अलावा फाइव परसेंट का कैशबैक, थ्री परसेंट का कैशबैक आप खुद समझ सकते हैं वो सिर्फ पेटीएम ऐप पर है। हमारे देश में कितने लोग होंगे जो पेटीएम ऐप से जुड़े होंगे? ऐसा बहुत कम ही देखने को मिलता है जो सिर्फ पेटीएम ऐप से जुड़ता है, जो सिर्फ पेटीएम ऐप पर खर्च करना चाहता है या सिर्फ पेटीएम ऐप से ही खर्च करता है। इसीलिए पेटीएम बैंक का credit card ज्यादातर फ्लॉप करता है, क्योंकि ये सिर्फ अपने पेटीएम ऐप के लिए ही Paytm credit card को लॉन्च करता है। साथ में इसका टर्म्स एंड कंडीशन यही है कि वॉलेट लोड, फ्यूल स्पेंड और ईएमआई स्पेंड पर ये कैशबैक एप्लीकेबल नहीं होगा, यानी फाइव परसेंट, थ्री परसेंट और वन परसेंट का कैशबैक एप्लीकेबल नहीं होगा। आइए हम लोग एडिशनल फीचर्स को देखते हैं। तो इसका भी zero loss card liability, utility bill payment का फीचर्स मिल जाएगा। उसके बाद जीरो लॉस कार्ड लायबिलिटी चौबीस घंटे के अंदर अंदर कॉल सेंटर में बता देने पर आपके कार्ड की कोई क्षति नहीं होगी अगर आपका कार्ड कहीं खो गया है या आपके कार्ड से कोई फ्रॉड ट्रांजेक्शन हो गया है तब। उसके बाद लॉन्ज एसेस, ट्वेल्व लॉन्ज एसेस आपको देखने को मिल जाएगा। डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्ज ट्वेल्व लॉन्ज यानी एक क्वार्टर में तीन विजिट कर सकते हैं आप, और इसी तरह से चार क्वार्टर में ट्वेल्व लॉन्च आपको देखने को मिल जाएगा एयरपोर्ट लॉन्च जिसे हम लोग कहते हैं। साथ में फ्यूल सरचार्ज वेवर वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ मिल जाएगा।
उसके बाद welcome benefit, Paytm first membership का welcome benefit आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद एक्टिवेशन बेनिफिट मिलेगा, मतलब 500 का गिफ्ट वाउचर आपको देखने को मिलेगा। अगर पहला छह ट्रांजेक्शन 90 दिनों के अंदर आप कंप्लीट कर देते हैं, नॉन ईएमआई ट्रांजेक्शन होना चाहिए। अगर पहला छह ट्रांजेक्शन 90 दिनों के अंदर कंप्लीट कर देते हैं तो 500 का गिफ्ट वाउचर भी देखने को मिल जाएगा। फिर अगर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट चाहिए तो माइलस्टोन बेनिफिट के रूप में आपको मिल सकता है। अगर कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड के जरिए दो लाख रुपए एक साल में खर्च कर देता है तो आपको माइलस्टोन बेनिफिट मिलेगा। इसका मतलब ये क्रेडिट कार्ड थोड़ा सा हम लोगों को बेनिफिशियल लगा तब, अगर इस क्रेडिट कार्ड का फी एंड चार्जेस ज्यादा ना रहे तब। हालांकि आइए इसके फी एंड चार्जेस को भी जानते हैं, क्योंकि कॉन्टैक्टलेस पेमेंट और फिर डाइनिंग बेनिफिट जैसा कुछ ऐसा ही फीचर्स है, जो कि सारे फीचर्स को हमने आपको बता दिया। अब आइए हम लोग इसके फी एंड चार्जेस को जानते हैं। तो इसका भी fee and charges 1000 plus GST ही है। जब कोई कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड को ज्वाइन करेगा तो 1000 उन्हें देना होगा, और जब कोई कस्टमर इस क्रेडिट कार्ड का नेक्स्ट ईयर से फी देना चाहेगा तो उन्हें भी 1000 प्लस जीएसटी ही एनुअल फी के रूप में उन्हें देना पड़ेगा। लेकिन अगर कस्टमर का मन हो तो वो फर्स्ट ईयर के फी को वेव ऑफ करवा सकते हैं। वो कैसे? पहले 90 डेज के अंदर अंदर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज जब आप खर्च कर देते हैं इस क्रेडिट कार्ड से, यानी पेटीएम ऐप पर खर्च करें या कहीं भी खर्च करें, लेकिन पहले 60 यानी 90 डेज के अंदर अंदर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज जब खर्च कर देते हैं तब आपका जो फर्स्ट ईयर का फी है वो वेव ऑफ कर दिया जाएगा। फिर वही रिन्यूअल फी को वेव ऑफ करवाने का ऑप्शन यह है कि एक लाख रुपया स्पेंड करना होगा ट्वेल्थ मंथ में, यानी एक साल में एक लाख रुपया स्पेंड करना होगा, तब नेक्स्ट ईयर से रिन्यूअल फी भी आपसे नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों पांचों क्रेडिट कार्ड में से अगर आप एफर्ट कर पाएंगे तो ये फिफ्थ वाला जो क्रेडिट कार्ड है Paytm HDFC bank select business credit card, उस पर आप जा सकते हैं अगर आप एफर्ट कर पाते हैं। मतलब अगर आप पेटीएम पे ट्रांजेक्शन कर पाते हैं तभी आप इस क्रेडिट कार्ड को लें। लेकिन एक और एडिशनल फीचर्स है कि ट्वेल्व कॉम्प्लीमेंट्री लोन जैसे मिलता है। इसके पहले वाले क्रेडिट कार्ड में एट कॉम्प्लीमेंट्री मिल रहा था, उसके पहले वाले कोई क्रेडिट कार्ड में ऐसा कोई फीचर्स देखने को नहीं मिल रहा था। लेकिन इन दोनों क्रेडिट कार्ड पे आप जा सकते हैं, लेकिन अगर आप एफर्ट कर पाए तब, अगर 1000 के फी को आप वेव ऑफ करवा पाए या फिर लाइफ टाइम फ्री करवा पाए या फिर अगर उन ट्रांजेक्शन्स को आप कंप्लीट कर पाए जिससे कि वेव ऑफ कर दिया जाए आपका एनुअल फी और रिन्यूअल फी, तभी आप इस क्रेडिट कार्ड पे आप जाएं। अगर पेटीएम पे आप ज्यादा खर्च करते हैं, पेटीएम मॉल पे खर्च करते हैं, तब इस क्रेडिट कार्ड पे आप जा सकते हैं। तो ये था दोस्तों पेटीएम क्रेडिट कार्डों का पूरा डिटेल रिव्यू। अगर आपके लाइफ में ज्यादा Paytm app, Paytm mall app, मतलब मेनली ज्यादा पेटीएम ऐप पर खर्च होता हो ना, तब आप इस क्रेडिट कार्ड को जरूर ले, फायदे का सौदा होने वाला है। वैसे इन क्रेडिट कार्डों का अप्लाई करने का तरीका, जैसे ही आप पेटीएम ऐप को ओपन करेंगे वहीं डैशबोर्ड पर यह कार्ड शो करने लगेगा। अगर वहां कार्ड शो नहीं कर रहा हो तो सर्च बॉक्स पर paytm HDFC credit card लिखकर सर्च करना है, वहां आपको यह कार्ड मिल जाएगा। अगर फिर भी आप इस क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल नहीं हो पा रहे हैं तो आपको अभी पेटीएम ऐप पर और समय देने की जरूरत है, वहां भी और मनी ट्रांजेक्शन करने की आपको जरूरत है।
वहां अपने मनी को ट्रांजेक्शन करें, वो आप किसी भी वे में कर सकते हैं, पेटीएम मॉल पे कर सकते हैं, आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं, किसी भी वे में पैसे वहां खर्च करें तब आप paytm HDFC credit card के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। क्योंकि इसे सिर्फ पेटीएम ऐप को ध्यान में रखते हुए लॉन्च किया गया है तो ज्यादा फायदा जाहिर सी बात है कि पेटीएम ऐप के अंदर ही होगा। तो विदाउट पेटीएम कस्टमर इस credit card को लेना, इससे शॉपिंग करना, किसी तरह का सेविंग ना होना, या आपके पैसों का बर्बादी ही तो है। इससे आगे आप खुद समझदार हैं, आप खुद समझ सकते हैं। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड अभी भी कोई सवाल आपके पास हो तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। इस चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।